जी कैसे सबाब मैं सुभू इंदर आज मलबत कर रहा हूं राज पूजाम से असनगर महाली घरड में मैं आपके लिए 3PH के विलाज लेकर आया हूँ यह हमारा चंडिगड कुराली हाईवे पे प्रोजेक्ट है जो हमाचल रोड है वहाँ पे प्रोजेक्ट रहेगा इस सामने बिल्कुल गेड नमबर एक है हमारा हमारा टू गेटर टाउंशिप है गेड नमबर एक पे हमारे जो विलाज है यह रेई टो मूब में है फैमलीज रहे हैं अंडर कंशक्शन कुछ भी नहीं रहेगा थोड़ी बहुत अवैलेबल्टी है यहाँ पे 82 विलाज बने हुए है टोटल 82 विलाज है ऐसा ही ऐजटीज दसेकर में उदर बिल्कुल साथ में जो हमारा गेट नमबर एक है बिल्कुल इसके साथ में परजेक्ट रहेगा और जो हमारा इन आॉट वाला वो बड़ा गेट है जैसे हमारी दूसरा जो प्ररजेक्ट है साथ वाड़ा उसका तो 500 मीटर पर जो में रोड आ जाएगा हमारा जो नेशनल हाइवे है फैमिलीज रह रही है यह थ्री बीच के विलाज है एक सु तेरा गज में बने हुए है ग्राउंड फ्लोर पर टू बेड्रूम है टू अटाइच वाश्रूम ड्रेंग रूम ओलर किचन है फस्ट फ्लोर स्पेशिस टाउन्शिप है और देखो जी सबसे पहली बात है जो जो आपकी इंवेस्टमेंट है एक तो रेडी टू मूब में हो एक फैमिलीज रहती हो वहीं पर आपको इंवेस्टमेंट करनी चाहिए जैसा आप हमारा यह गेट टाउन्शिप जो हमारी बिल्कुल अवेलेबल्टी है जिसका यह गेट नंबर एक से लेके बिल्कुल लास्ट तक जो दस एकड रहते हैं और इस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ हर तरह की हमारे पास फेसिंग रहेगी एजएट इजी हमारा बिल्कुल साथ में मैं आपको कंश्रक्शन दिखाऊंगा और एक वि होते हो विजट करा देता हूं आपको जैसे यहां पर अभी हमने लेफ्ट करके इक रोब नी हुई है यहां के कम सेक्म पांफ दस करके बहुत सारी रोये मनी हुई है लास्ट में बॉन्डरी आ जाती है हमारी भीच में 35 шт का रोड रहता है यहां पर आपके लिए पार्किंग एरिया भी रहता है घास वग्यारा लगी हुई है जहां पे आप प्लांट्स वग्यारा लगा सकते हैं अगर आपको इसकी जरूरत नहीं है वह आप पे डिपेंड है मैं आपको सेंपल दिखाता हूँ यह हमारा सेंपल भी रेडी हो रहा है 80% काम हमने कर रहा है इसमें और में एंट्रेंस जो इसका फ्रेंट है बाइस है पूरा प्रॉपर दिखा देता हूँ एक बर मैं यह हमारा स्पेशिस ड्रेंग रूम है अभी थोड़ा बहुत काम चल रहा है इस पर मॉल्लर किचन है बिल्कुल साथ में जैग्वार की टैप्स रहेगी मॉल्लर किचन में चिम्नी हम आजट इजी आपको देंगे बीच पे यह ड्रेंग रूम है हमारा एक बैड्रूम के सा जैग्वार की बात फिटिंग रहेगी यह कबड्स है सामने अगा अगा बैड्रूम है अटाइच वाश्रूम है जैग्वार की बात फिटिंग है कॉपड्स एजटीज मिली है स्प्लिटेज की प्रवीजन है तिन्नों बैड्रूम में और तिन्नों बैड्रूम में अंट्राइंग रूम में मिल जाएगी आपको स्टेर कहरी यह भी स्पेशियस है कि फ्रेंट एलिवेशन पर जो हमारा डेजाइन है यहां पर वेंटिलेशन के भी बड़ी वेंटिलेशन के भी बड़ी है टॉप फ्लोर की जो मॉन्टी है से थोड़ा बद आप स्टोरीज कर सकते हूं यहां पर मॉल्लर की चले यह हमारा बेडरूम है स्पेशियस स्टोरी ड्रेंग रूम है हमारा इसी के साथ बेडरूम के साथ आच वाश्रूम रह चाता है जैगुआर की बाद फटिंग रहेगी यह हमारा थर्ड बेड्रूम है और दोनों ड्रेंग रूम में तिनों बेड्रूम में स्पिलिटे सी की प्रवीजने है यह सारी यहाँ पे जो विंडो चुगाट्थे द्रवाजे सब पे पॉलिश हो रहेगा सारी चुगाट्थे वेग यहाँ पे हमने एक बाई एक की फ्लोटाई लगाई हुई है और यह इसकी बात कर रहा था मैं यह हमारा गेट नंबर दो है यह हमारे टोटल दस एकड़ है टू गेटर टाउंशिप रहेगी पिछे इधर हमारे जो बना हुआ एटी डू विलाज है यहाँ पे वन गेटर ट कर रहे हैं कंट्रक्शन में और जो रोड लेबल से साड़े छे बीट नीचे बना हुआ है हमारा सोड़ा एम का सरीया है छे लेंद्धे हैं बारा के रिंग है जितने भी हमारे यह डोर विम बगएर हैं सब में हमने बारा एम के सरीय शोड़ा एम के सरीय और आठ के रिंग कंट्रक्शन एक नंबर बढ़िया कर रहे हैं कॉलम देख रहे होंगे सारे अब एक बाई नौ इंची के कॉलम है एक सो तेरा गज में बने हुए हैं इसकी वन इयर पजैशन है एक साल में पजैशन अभी बूकिंग स्टार्ट हुई हुई है आप कर सकते हूं यह जो पिला करने के लिए